हेलो, मैं Arvind Mathur, associate professor in physics, government M S college Bikaner. आज हम फर्स्ट ईयर का paper electrostatics, electricity and magnetism में यूनिट फर्स्ट पढ़ रहे हैं और वो है multipole expansion of electrostatic potential. हमें अगर हम ये कहते हैं कि जब चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन अगर सिमेट्रिकल है और पोटेंशियल का मान हमें किसी दूरी पर प्राप्त करना है तो हम उसको मल्टीपोल एक्सपेंशन से हमें दूरी पर अधिक अप्रॉक्सीमेशन चाहिए होता है और दूरी पर हमें उसका मल्टीपोल एक्सपेंशन कर सकते हैं। आ, हमें पता है कि जो मल्टीपोल एक्सपेंशन में जो कंट्रीब्यूशन है मोनोपोल, डायपोल, क्वाड्रोपोल मोमेंट्स का हो सकता है और इसके लिए हमें इस डिस्ट्रीब्यूशन को प्राप्त करने के लिए one by R minus R dash को एक्सपेंड करना है in power series of one by R, R R के रूप में करना है और ये देखना है कि जिसमें आर पोजीशन वेक्टर है जहाँ पे पोटेंशियल है और आर डैश वो पोटेंशियल है जहाँ पे चार्ज एलिमेंट पड़ा हुआ है। तो इसका एक एक्सपेंशन मैंने ये पहला जो एक्सपेंशन है मैं स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स में कर रहा हूँ क्योंकि स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स में एक्सपेंशन करना कंपैरेटिवली इजी है। इस पॉइंट में सपोज एक चार्ज एलिमेंट एक सरफेस लिया है, एक चार्ज एलिमेंट लिया है और उस चार्ज एलिमेंट से मान लो आर वन पर आ, वो चार्ज एलिमेंट है और आर पे हमारा पॉइंट ऑफ ऑब्जर्वेशन है। तो चार्ज एलिमेंट से पॉइंट पी की दूरी आर माइनस आर डैश है जो हम वेक्टर लॉ ऑफ ट्राइंगल से निकाल सकते हैं। तो इस पॉइंट पी पर हमें पता है कि पोटेंशियल का मान V R is equal to one by four pi epsilon zero rho R R minus R dash. Rho R मैंने इसलिए लिया क्योंकि जो सरफेस को जो डिस्ट्रीब्यूशन है ये माना है कि वॉल्यूम पूरे इसके वॉल्यूम में फैला हुआ है। अब इस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन में हम one R minus R dash को लिख सकते हैं R square plus R dash square minus two R R cos theta. इसका मैं कॉमन लूँ, इसका हाफ भी हो जाएगा और ये हो जाएगा वन प्लस में आर स्क्वायर कॉमन लिया और one by R by R square का मान हो जाएगा one by R one plus R dash square R square minus two R square cos theta का हाफ।
अब इसका एक्सपेंशन हम पावर सीरीज़ में कर लेंगे, जिसको हम बाइनोमियल एक्सपेंशन कहते हैं। और इसका मैं बाइनोमियल एक्सपेंशन करूँ तो इसमें one minus first term r आप क्योंकि वन प्लस ए का होल स्क्वायर, वन माइनस का हम कर रहे हैं, one plus a, one minus a का हम एक्सपेंशन कर रहे हैं, तो ये एक्सपेंशन मैं इस रूप में लिख सकता हूँ, हाफ का होल स्क्वायर, और ये हमारे पास ये एक्सपेंशन बाइनोमियल एक्सपेंशन से आ जाएगा हाफ फैक्टोरियल माइनस टू। इस तरह हम इसके एक्सपेंशन को लिख सकते हैं। अब इसमें से मैं सिर्फ फर्स्ट फोर टर्म्स को कलेक्ट करता हूँ, तो हम, हम कहते हैं कि आगे हम सीरीज़ को बढ़ाते नहीं हैं, और ये हम कह सकते हैं। तो अगर द फर्स्ट टर्म हम कहते हैं, अगर मैं सिर्फ फर्स्ट टर्म रखूँ, रखूँ और इसके साथ मैं उसके जो Potential के अन्य टर्म जोड़ दूँ, तो first term simply becomes one by four pi epsilon zero one by r rho d r d q r, ये हो जाएगा। हम ये कहते हैं कि अगर ये इस ये समय कि हम ये मानते हैं कि अगर हमारा charge concentrated at the origin है, कि अगर हम ये मानते हैं कि जो चार्ज है उसके सिर्फ उसके ओरिजिन पे है, इस टर्म को मैं मोनोपोल टर्म कहता हूँ। इस एक्सपेंशन में इस टर्म को मोनोपोल टर्म कहता हूँ, जो हमारे सिंगल चार्ज के लिए है। अगर द-, अगर मैं terms, uh, proportional to r dash is, uh, simple, ये तो मैंने वन के साथ था, अगर आर के साथ लूँ तो ये एक और proportionality term v is equal to one by जो term r dash r cos theta के आर बाई are, क्योंकि मैंने इसको एक्सपेंशन किया है आर डैश अपॉन are के सीरीज़ में। अगर इसका मैं दूसरा टर्म लूँ तो दूसरा टर्म हो जाता है v is equal to one by four pi epsilon zero one by r zero r dash cos theta, और ये हमारे को इसको अगर मैं इसको कैलकुलेट करूँ जो आपको इस स्लाइड में दिख रहा है, तो ये one by four pi epsilon zero one by r r minus dot r dash, क्योंकि ये कॉस थीटा का है तो डॉट प्रोडक्ट हो जाएगा are rho dash D V. और ये हमने ये कहा कि थी, हमने ये माना है कि जो थीटा एंगल है इन दोनों वेक्टर्स के बीच का एंगल है, आर और आर डैश के बीच का एंगल है। तो ये इक्वेशन जो है हम ये कहते हैं the equation represents dipole term, ये डायपोल मोमेंट को रिप्रेजेंट करता है। और हम ये मानते हैं कि दूसरे टर्म्स अगर पहला टर्म अगर ज़ीरो है तो नेक्स्ट टर्म जो इम्पोर्टेंस है वो अगर हम कहते हैं कि वो चार्ज सिमेट्रिकल है, वॉल्यूम चार्ज ज़ीरो है, तो डायपोल टर्म क्योंकि आ जाता है तो डायपोल आ जाता है। तो इसको हम कर सकते हैं कि डायपोल टर्म हमने ये मान लिया कि ये हमारे पास डायपोल है, आर डॉट पी हम जानते हैं कि रो। तो अब ये डायपोल अगर हम मानते हैं तो सपोज़ डायपोल में हम कहते हैं कि दो चार्जेस हैं, डायपोल का मतलब है two and equal charges separated by distance d. तो उसका अगर किसी पॉइंट पी पर मैं Potential निकालना चाहूँ तो ये हो जाएगा one by four pi epsilon zero Q R plus और माइनस क्यू आर प्लस और माइनस चार्जेस के कारण जो Potential है, जो हम ये इसका डिस्टेंस हम ये मान सकते हैं कि ये कॉस थीटा हो जाएगा is equal to one by minus plus cos d. तो ये हमने एक Potential किया। अगर मैं आर को ये मानता हूँ, ये एक डायपोल बना रखा है डी बाई टू दोनों के बीच के मध्य डी है, तो ये डी हो जाएगा और इस प्लस क्यू से Potential निकाल सकता हूँ, माइनस क्यू से Potential निकाल सकता हूँ और ये Potential are आ जाएगा। और आर का मान प्लस माइनस are का मान मैं वो इस कोसाइन टेबल से निकाल सकता हूँ, या ये आप मान सकते हैं अप्रोक्सीमेटली परपेंडिकुलर है तो ये हो जाएगा हम ये और हमारे पास आर स्क्वायर जो है ये हाइपोटेनस, तो ये हमारे पास हो जाएगा आर स्क्वायर. अगर मैं इसको अप्रोक्सीमेटली राइट एंगल ट्रायंगल मान लूँ तो अपने पास ये हो जाएगा प्लस आर कोसाइन टेबल के अनुसार मैं निकाल सकता हूँ। तो अगर मैं ये मानता हूँ कि r is very very greater than d, तो हम इसको डी के जो हायर ऑर्डर टर्म्स को इस इक्वेशन में निगलेक्ट कर सकते हैं और हमारे पास बन जाएगा one plus one approximately one by r one plus minus plus d square upon of cos theta. और इसमें इसको हायर ऑर्डर टर्म्स को मैं फिर निकाल लूँ approximately d by two r. अगर मैं इसको फिर बाइनोमियल से एक्सपेंड करूँ तो मेरे पास approximately d square by two cos theta आएगा। और हम इसके दौरान किसी डायपोल के कारण Potential वी डी डायपोल निकाल सकते हैं one by four pi epsilon zero P cos theta upon r square, जहाँ P is equal to Q in d P is the direction of the dipole और इसका डायरेक्शन है फ्रॉम द पॉजिटिव चार्ज. अब ये है, अब हम ये मानते हैं कि हमने ये कहा कि हमने ओरिजिन इसमें कहीं नहीं आता, क्योंकि अगर मैं चार्ज लूँ तो rho is equal to sigma Q R R R, और अगर हम कहते हैं कि अगर दो चार्जेस कहीं और भी होते हैं तो भी ये ओरिजिन इसके बीच में नहीं आता। अगर मैं इसकी जगह सपोज कंटिन्यूस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन होगा तो क्यू की जगह मैं रो D rho R D Q निकाल दूँगा, क्योंकि मैंने इसको वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन माना है, है ना। दिस हम ये कहते हैं कि इज दिस पॉइंट जो भी दो हमारे दो इक्वेशंस हैं is independent of the origin. ये अपन कर सकते हैं कि अगर आर को मैं आर प्लस वन प्लस वन से रिप्लेस कर दूं तभी इस एक्सपेंशन में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि जो एक कांस्टेंट है वो बाहर आ जाएगा। अब इस इक्वेशन के कारण मैं इसके पोटेंशियल्स डाइपोल के इक्वेशन निकाल सकता हूँ। हमारे क्योंकि हमने स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स लिया है तो आर थीटा और फाई आएगा, तो आर थीटा फाई के मैं इलेक्ट्रिकल फील्ड के कंपोनेंट्स, क्योंकि potential is minus and D V by D R, तो ये इसके पास two P cos theta four pi epsilon zero omega R. इसी तरह थीटा कंपोनेंट और फाई कंपोनेंट में इसके अंदर जो आपके इस, इस स्लाइड में दिख रहे हैं आप इसको डिराइव कर सकते हैं। ये सिंपली है क्योंकि इलेक्ट्रिकल फील्ड और इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक Potential का जो रिलेशन है वो E is equal to minus grad V होता है, उसी इक्वेशन का कंपोनेंट के रूप में यहाँ पे उपयोग किया गया है। इसके बाद अगर पहला और दूसरा टर्म यानी मोनोपोल और डाइपोल ज़ीरो हो जाते हैं तो जो नेक्स्ट जो टर्म प्रोपोर्शनलिटी है, हम ये मानते हैं कि उनका मान धीरे धीरे कम हो रहा है, तो वन बाई आर स्क्वायर का प्रोपोर्शनल है या वन बाई आर क्यूब के जो टर्म प्रोपोर्शनल है वो मैं लिख सकता हूँ, और वो आपको इस स्लाइड में आपको इसमें दिख रहे हैं R minus two R plus, तो सेकंड टर्म जो है वो R square one by two three cos theta square minus one, और उसके बाद की जो टर्म आ जाएगी आर का two five cos theta cos cube theta minus three cos cube theta. अब ये जो बारहवीं जो टर्म है वो को हम कहते हैं कि वो क्वाड्रोपोल मोमेंट को डिफाइन करती है, और उसके बाद की जो टर्म है वो ऑक्टोपोल मोमेंट को डिफाइन करती है। क्वाड्रोपोल मोमेंट और ऑक्टोपोल मोमेंट को हम वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के रूप में इस रूप में डिफाइन करते हैं। ये simple R one R minus R dash का हो, उसका सिंपल एक बाइनोमियल एक्सपेंशन के साथ जो टर्म्स आ रही हैं वो टर्म्स मैंने आपको फर्स्ट इक्वेशन में दिखा दी थी। और इसका अगर मैं दिखाना चाहूँ कि क्वाड्रोपोल मोमेंट और होते कैसे हैं, तो इसमें चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है, ये चारों एक एक चार्ज एक एक कॉर्नर में डिस्ट्रीब्यूट होता है, ये क्वाड्रोपोल मोमेंट है। और अगर चार्ज अगर एक लीनियर लाइन में है तो बीच में प्लस टू क्यू हो जाएगा और माइनस क्यू और प्लस माइनस क्यू प्लस क्यू तो बीच में और माइनस क्यू हमारे अलग। इस तरह हम एक क्वाड्रपोल मोमेंट बना सकते हैं। ऑक्टोपोल मोमेंट में एक एक स्क्वायर लेंगे और उसके चारों कोनों, उसके आठों कॉर्नर पर चार्ज को डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा और चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन इस प्रकार से होगा जैसे माइनस क्यू के साथ plus Q minus S type से कि अगर जहाँ प्लस क्यू है इसके जो अपोजिट है साइड में होगा उसका नेगेटिव चार्ज होगा। तो इसको हम कहते हैं कि हमने सारे को इसको हम थोड़ा सा क्लैरिफाई कर लिया। तो we potential को मैं one by four pi epsilon zero one by P R P cos theta zero फिर पी वन और पी टू के रूप में लिख सकता हूँ और पी थ्री ये इस रूप में मैं Potential को लिख सकता हूँ। ये पूरी की पूरी इसको मैं कहता हूँ कि ये लीजेंडरी पॉलिनोमियल है। पी ज़ीरो कॉस थीटा का मान वन होता है, पी वन कॉस थीटा का मान कॉस थीटा होता है। ये सिंपल जो एक्सप्रेशन है उसको मैंने थोड़े से जनरलाइज फॉर्म में लिख दिया। पी टू कॉस थीटा का मान one by two three cos theta square minus one होता है। P three cos theta one by four pi five square. ये सिंपल इसके मान है जहाँ P zero represent monopole, P one represents dipole, P two represents quadrupole और पी थ्री रिप्रेजेंट्स ऑक्टापोल। ये हम कहते हैं कि ये Legendre polynomials of the order of zero to two in general the expression को हम मैं जनरली इस एक्सप्रेशन को मैं इस रूप में लिख सकता हूँ। और ये एक्सप्रेशन कि दैट हम ये मानते हैं कि जो P है वो z axis में लाई करती है और theta is the polar angle. Thank you very much.